कोशिश कीजिएगा इस कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छी तरह से समझ लेने की, because this is very important. Decide your own risk and reward ratio. Actually ये जो चार्ट है ये अपना विन रेट का चार्ट है। अब मान लीजिए कि हम लोग अप साइड से शुरू करते हैं यहाँ से, है ना, टू इज टू वन, मतलब <laughs> ये सबसे बेकार विन रेशियो होता है, सबसे बेकार, कि आपका दो रुपये का रिस्क है और एक रुपये का आपका प्रॉफिट है। आपने दो रुपये का आपका ये रिस्क है और सिर्फ एक रुपये का आपका प्रॉफिट है, कभी भी प्रॉफिटेबल नहीं हो पाओगे। और ये वाला जो विन रेट होता है ना, ये इसलिए हमने यहाँ पर इसको लिख रखा है बिकॉज बहुत से लोग इस रेशियो के लिए भी काम करते हैं, टू इज टू वन के लिए, मतलब दो रुपये देने को तैयार हैं और एक रुपये लेने के लिए तैयार हैं। बट ये जो रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो होता है ना, ये ज़्यादातर होता है गैम्बलर्स का। वो चाहे जितना भी कर लें, एक ट्रेड उन्होंने परफेक्टली अपना, परफेक्टली तो नहीं बोलेंगे, एक ट्रेड उन्होंने विन कर लिया, मतलब एक ट्रेड के अंदर कोई अच्छा सा प्रॉफिट बुक कर लिया, तो कल को क्या कोशिश करते हैं कि हम जाएंगे और दो तीन रुपए लेकर के वापस आ जाएंगे, थाउजेंड क्वांटिटीज मारेंगे, टू थाउजेंड क्वांटिटीज मारेंगे, दो रुपये या फिर तीन रुपए लेकर के बाहर आ जाएंगे, टू थाउजेंड फोर थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट होगा, इज इनफ ना, उनके लिए बहुत है। अब इस वाले विन रेट के लिए ये लोग काम करते हैं, सो टू इज टू वन है। अब इसके रिजल्ट्स देखिए क्या हो सकते हैं। ट्वेंटी परसेंट आपका risk and reward ratio, profitable तो आप नहीं ही रहोगे फिलहाल। थर्टी परसेंट आपका विन रेशियो है, विन रेशियो है नॉट प्रॉफिटेबल। फोर्टी परसेंट नॉट, फिफ्टी परसेंट भी विन रेशियो है ना, नॉट प्रॉफिटेबल। सिक्सटी परसेंट विन रेशियो है, नॉट प्रॉफिटेबल। हम कहेंगे अगर यहाँ पर आप एटी या नाइन्टी के करीब भी पहुँच जाओगे ना, प्रॉफिटेबल नहीं है ये आपके लिए। सो, अगर आप में से कोई भी टू इज टू वन के लिए काम कर रहा है तो थोड़ा सा अवेयर रहने की ज़रूरत है, क्योंकि ये रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो बहुत ज़्यादा घातक होता है। आठ दिन तक लगातार आप प्रॉफिट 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 करते चले जाओगे, लेकिन दो दिन का वो लॉस पूरा का पूरा प्रॉफिट आपका साफ। अवेयर रहने की ज़रूरत है। सो, अगर ये वाला विन रेशियो आपका है तो तुरंत इसको कट कर दिए, तुरंत माइनस कीजिए। अब आते हैं हम लोग वन इज टू वन के लिए। मार्केट में बहुत से लोग हैं, इसको छोड़ देते हैं टू इज टू वन के लिए। वन रेशियो वन के लिए बहुत से लोग काम करते हैं। हमारा एक रुपये का रिस्क है और एक रुपये का हमारा टारगेट है, बहुत से लोग इसके लिए काम करते हैं। बट अब इसका रेशियो देखिए क्या निकलता है। मैथमेटिक्स में हम, मैथमेटिक्स क्या होता है कि ये झूठ नहीं बोलती है। ट्वेंटी परसेंट आपका risk ratio, risk and reward ratio है, वन ट्वेंटी परसेंट भी अगर आपका विनिंग रेट है, नॉट प्रॉफिटेबल। थर्टी परसेंट है, नॉट प्रॉफिटेबल। फोर्टी परसेंट है, नॉट प्रॉफिटेबल। फिफ्टी परसेंट है, ब्रेक इवन पर आप निकल जाओगे। मतलब ब्रेक इवन का मतलब कि आपने पांच ट्रेड विन किए, पांच लूज कर दिए, तो ब्रेक इवन पर, ना ही प्रॉफिट एंड ना ही लॉस पर। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग देखिए तो यहां पर भी आप लॉस में ही हो। फिफ्टी परसेंट आपका विन रेशियो है ना, आप लॉस में हो।
प्रॉफिटेबल नहीं हो, बिकॉज पचास रुपये का आपका लॉस हुआ था, पचास रुपये का आपका प्रॉफिट हुआ है। अब क्या इसमें ब्रोकरेज नहीं जाएगी आपके हाथ से? कई बार होगा कि निकलने में हम लोग देर कर देते हैं, ज़रूरी थोड़ी ना है कि हमारा वन थाउजेंड रुपीज़ का रिस्क है तो वन थाउजेंड रुपीज़ के रिस्क तक ही हम वेट करेंगे। बहुत बार क्या होता है कि वन थाउजेंड वन हंड्रेड भी हो जाता है, वन थाउजेंड फिफ्टी भी हो जाता है, नाइन थाउजेंड फिफ्टी भी हो जाता है, कम ज़्यादा चलता रहता है। आप बिल्कुल ही परफेक्टली नहीं निकल सकते। फिफ्टी परसेंट भी अगर आपका विन रेशियो ना तो भी आप यहाँ प्रॉफिटेबल नहीं हो। सिक्सटी परसेंट भी विन रेशियो है ना, कुछ कुछ आप प्रॉफिट में आ जाओगे, कुछ कुछ। बट ये जो विन रेट है आपका वन इस टू वन का, this is just like video game. बहुत बार, काफ़ी बार इस चीज़ को हम रिपीट कर चुके हैं। लेकिन ये जो चार्ट हम लोग हमने बनाया है या जिसको हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं, आप जो देख रहे हो इसको थोड़ा सा टाइम पास नहीं, इसको सीरियसली लीजिएगा। हाँ, कोई भी ट्रेड आप कोई भी प्लान करो ना, उसको पूरी तरह से मैथमेटिक्स भी सही होना चाहिए, उसके ऊपर आपका फंडामेंटली भी सही होना चाहिए, टेक्निकली भी सही होना चाहिए। एट दी मंथ के जो लास्ट में आप प्रॉफिटेबल होने की कोशिश करो तो उसमें यही सारे फैक्टर्स काम करते हैं। अब मान लीजिए आप थोड़ा सा अच्छे रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो की तरफ बढ़े, which is one is to two. अब वन रेशियो टू के लिए आप आए, ट्वेंटी परसेंट विन रेशियो है आपका, आप प्रॉफिटेबल नहीं हो। थर्टी परसेंट विन रेशियो है, आप प्रॉफिटेबल, गलत हम लोग चले गए, वन रेशियो टू पर थे। अब मान लीजिए यहाँ पर थर्टी परसेंट विन रेशियो है आपका, not profitable. Forty percent win ratio अगर आपका है तो यहाँ पर आप अपनी ब्रोकरेज निकाल लोगे। यहाँ पर हम प्रॉफिटेबल सिर्फ ब्रोकरेज को छोड़ करके बोल रहे हैं, अगर हम ब्रोकरेज भी काउंट कर लेंगे तो आप यहाँ पर फोर्टी परसेंट हो गया ना, आप अपनी ब्रोकरेज निकाल लोगे। फिफ्टी परसेंट अगर आपका विन रेशियो है, दस में से पांच ट्रेड अगर आप विन कर रहे हो तो यहां से आप कुछ पैसे लेकर के घर जाओगे वन रेशियो टू में। वन रेशियो टू में अगर फिफ्टी परसेंट आपका, ये प्रैक्टिकल चीज़ हम आपको बता रहे हैं, कहने को हम लोग बोल सकते हैं कि अगर हम फोर्टी परसेंट भी विन रेशियो होगा तो हम प्रॉफिटेबल हो गए, लेकिन इसी में वही चीज़ है ना कि कभी-कभी होगा कि हम थाउजेंड, जो चीज़ अभी हमने डिस्कस की, थाउजेंड रुपीज़ का आपका लॉस है तो हो सकता है कि नाइन फिफ्टी का ही आपको वहाँ पर आपको लॉस मिले, या फिर थाउजेंड रुपीज़ का तो वन फिफ्टी या फिर इलेवन हंड्रेड का भी आपको लॉस हो सकता है। आपने टू थाउजेंड का अपना प्रॉफिट रखा तो ज़रूरी नहीं है कि हर बार आपको टू थाउजेंड मिल जाए। कई बार आप एटीन हंड्रेड पर भी निकल, निकल, निकल जाते हो, कई बार आप सेवनटीन हंड्रेड पर निकल जाते हो, कई बार आप क्या करोगे टू थाउजेंड वन हंड्रेड पर निकल जाओगे। तो इतना ज़्यादा हम फिक्स कितना भी कर लें, इतना ज़्यादा फिक्स नहीं हो सकता। तो फिफ्टी परसेंट आपका विन रेशियो है तब आप जाकर के यहाँ पर प्रॉफिटेबल हो पाओगे ना। और अगर सिक्सटी परसेंट चांस मतलब दस में से सिक्स ट्रेड आप विन कर लेते हो तो बहुत अच्छी बात है। बट सिक्सटी परसेंट विन रेशियो भी आपका प्रॉफिटेबल तब है जब आपका win ratio one is to two है। इसके ऊपर के जितने भी हैं ये सारे के सारे बेकार रेशियोज होते हैं, टाइम पास होता है। यही रीज़न होता है बहुत लोगों के साथ कि कोई मनी मैनेजमेंट नहीं है, कोई रिस्क मैनेजमेंट नहीं है, ट्रेड कर रहे हैं पूरे तीन दिन चार दिन पूरे हफ्ते हमने बहुत अच्छा सा प्रॉफिट बुक किया है। लास्ट में वीकेंड का जो डे होता है अपना फ्राइडे का, उसमें एग्रेसिव हो गया और मार दी खूब सारी क्वांटिटीज। जितना प्रॉफिट हमने कमाया है पिछले one week two week three week में, एक दिन में सब वॉश आउट हो जाता है। अब आते हैं सीधे वन रेशियो थ्री की तरफ। वन रेशियो थ्री, अगर ट्वेंटी परसेंट विन रेशियो आपका है, आप प्रॉफिटेबल नहीं हो, है ना? ट्वेंटी परसेंट में भी आप प्रॉफिटेबल नहीं हो। थर्टी परसेंट आपका विन रेशियो है, आपका प्रॉफिट स्टार्ट हो जाएगा। वन रेशियो थ्री में दस में से तीन ट्रेड भी अगर आपके सही होते हैं, मतलब कि दस मौके अगर आपको दिए जाते हैं ट्रेड का डायरेक्शन डिसाइड करने में, और दस में से सिर्फ आप तीन बार उन ट्रेड्स को डिसाइड कर पाते हो कि जो प्रिडिक्शन आपने की उसमें तीन बार आप सही हो रहे हो, सात बार गलत हो रहे हो, आप प्रॉफिटेबल हो जाओगे। अगर दस में से चार बार आप सही हो गए तो पूरी तरह से आपका मंथ के एंड में या फिर वीक के एंड में आप प्रॉफिटेबल ही निकलोगे, आपका अकाउंट ग्रीन में ही क्लोज होगा और उसके आगे के जितने रेशियोज हैं ये कहने की ज़रूरत नहीं, आप यहाँ पर प्रॉफिट में ही निकलोगे। अब और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं वन रेशियो फोर की तरफ। हम लोगों को जो सिखाया गया है ज़्यादा क्वांटिटी पर नहीं, क्वालिटी पर काम करने के लिए। अब वन रेशियो फोर की तरफ आते हैं, है ना। अगर वन रेशियो फोर में दस में से दो बार आप सही हो गए, मतलब दस में से दो ट्रेड की प्रेडिक्शन आपकी सही हो गई, बाई या फिर सेल किसी भी साइड में, आप ब्रेक इवन पर हो गए, ब्रेक इवन पर हो गए। और दस में से तीन ट्रेड अगर आपके सही हो गए, पूरी तरह से आप प्रॉफिट में हो जाओगे, पूरी तरह से आप प्रॉफिटेबल हो जाओगे। थोड़ी सी मेहनत लगती है इसके अंदर, बट विन रेशियो अगर आपका वन इस टू फोर का है, जो चांसेस हैं जो आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो वो वन इस टू फोर के लिए करते हो, और दस में से सिर्फ तीन ट्रेड आपके सही हो जाते हैं, दस में से सिर्फ और सिर्फ तीन ट्रेड आप प्रॉफिटेबल हो जाओगे। बट इसमें बहुत सारे फैक्टर्स काम करते हैं वन इस टू फोर के लिए। ऐसा नहीं कि हमने कल से अपना एक रुपये का स्टॉप लॉस और चार रुपये का टारगेट लगा दिया। ट्रेड एग्जीक्यूट करने में बड़े प्रॉफिट्स या फिर ज़्यादा पॉइंट्स गेन करने में या फिर कम पॉइंट्स की स्टॉप लॉसेस लगाने में बहुत सारे फैक्टर्स काम करते हैं। स्टॉक सिलेक्शन सही होना चाहिए, Support Resistance की सही समझ होनी चाहिए, एंट्री किस लेवल पर लेनी है, सेक्टर और आपका निफ्टी, इनकी समझ होनी चाहिए। बाई साइड के सिग्नल्स हमको कब बाई साइड में ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाहिए, कब सेल साइड में एग्जीक्यूट करना चाहिए। इसके साथ ही साथ कई सारी फॉर्मेशंस काम करती हैं, कई सारे पैटर्न्स पैटर्न्स काम करते हैं। इन सभी फैक्टर्स को प्लस इसके साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो है आपका एक्सपीरियंस। ये जो एक्सपीरियंस वर्ड है ये सबसे ज़्यादा जटिल बना करके रखा गया है। अगर आपको एक्सपीरियंस है तो बहुत सारी चीज़ें आपकी बहुत आसानी से सॉल्व हो जाती हैं। तो कई सारे फैक्टर्स निकलते हैं एक अच्छा आर आर गेन करने के लिए। अगर आपको two is to one, one is to one, one is to इस ये वाले अगर रेशियोज चाहिए ना तो आप बहुत आसानी से निकाल सकते हो। कहीं से कुछ सीखने की ज़रूरत नहीं, कुछ नहीं करने की ज़रूरत है ना। आप सिंपली वन एक रुपये का टारगेट, एक रुपये का स्टॉप लॉस लगा दीजिए, बैठ जाइए।
प्रॉफिटेबल तो आप नहीं हो पाओगे, लेकिन एक जो होता है ना टाइम पास हमारा बहुत अच्छी तरह से होगा। वीडियो गेम खेलने में या फिर किसी तरह का कोई इंजॉयमेंट लाइक फिल्म देखोगे उसमें भी हम मानेंगे कि इससे अच्छा वन इस टू वन के टारगेट्स बुक करने से अच्छा है कि आप कोई फिल्म देख लो, उसमें ज़्यादा मज़ा आएगा, कम से कम वहाँ पर कुछ लॉस नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर क्या है ना, लॉस हो जाएगा आपका। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ, वन रेशियो फाइव की तरफ। एक्चुअली हमारा जो पर्पस रहता है आपको ट्रेड अपना जो हम एक्सप्लेन करते हैं या फिर कोई भी मेथड हम आपको समझा रहे हैं, कोई स्ट्रेटजी समझा रहे हैं, उनके जो विन रेट रहते हैं कोशिश करते हैं कि कम से कम इतना या फिर शुरुआत हमारी यहाँ से हो, क्योंकि ये वाला जो ग्रुप होता है ना ये बहुत हार्ड वर्किंग ग्रुप होता है। अगर इसके ऊपर हम लोगों ने मेहनत कर ली तो प्रॉफिटेबल हम एट द एंड हो जाते हैं। बहुत से लोगों का ऐसा मानना है कि इंट्राडे में प्रॉफिट होता ही नहीं है, कोई भी नहीं प्रॉफिट कर पाता है, बहुत से लोगों का ऐसा मानना है। आप एक बार एक अच्छे आर आर रेशियो के साथ, एक अच्छे मनी मैनेजमेंट के साथ, एक riskmanagement के साथ प्रॉपर वे में एक सही सिस्टम के ऊपर आइए, प्रॉफिटेबल आप हो जाओगे। वन रेशियो फाइव के साथ अगर आप काम कर रहे हो कि एक रुपये का आपका स्टॉप लॉस होगा और पाँच रुपये का आपका टारगेट होगा, आप दस में से दो ट्रेड भी अगर सही कर ले जाते हो ना, मतलब दस में से दो ट्रेड आपके सही हो गए और आठ ट्रेड भी अगर गलत हो गए तो आप यहाँ पर प्रॉफिटेबल हो जाओगे। वन रेशियो फाइव का मतलब ये हुआ कि यहाँ पर हमारे गए कितने रुपए, आठ रुपए चले गए मान लीजिए। ओके, अब हम थे one ratio one ratio five में, यानी कि एक रुपये अगर हम देने को तैयार हैं तो फिर हम पाँच रुपए ही लेंगे, और पाँच रुपए पर आपने यहाँ पर कितने रुपए गेन कर लिए, दो ट्रेड में फाइव इंटू टू अगर हम कर देंगे तो वो हो जाता है टेन। अभी एट माइनस अगर टेन कर देते हैं तो दो रुपये, दो रुपये में से मान लीजिए आपकी पचास पैसे या फिर एक रुपये आपकी ब्रोकरेज चली गई, फिर भी आप एक रुपये प्रॉफिट में निकलोगे। ये पावर होती है एक अच्छे आर आर रेशियो की। वन रेशियो फाइव के साथ अगर आप काम कर रहे हो, फिर वन रेशियो फोर के साथ काम कर रहे हो, वन रेशियो थ्री के साथ भी काम कर रहे हो, तो दस में से तीन ट्रेड भी अगर आपके सही हो जाते हो तो आप प्रॉफिटेबल हो जाओगे। इसके साथ ही साथ वन रेशियो फाइव में अगर आप एंटर करते हो वन रेशियो फाइव वाली कैटेगरी में, तो दस में से सिर्फ एक ट्रेड आपका सही, आठ गलत, तो भी आप प्रॉफिटेबल हो। सॉरी, दस में से दो भी अगर सही है और आठ गलत है तो भी आप प्रॉफिटेबल रहोगे। सो आई थिंक ये बहुत ज़रूरी और बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो कि आपको समझना चाहिए। एक अच्छे आर आर रेशियो के साथ अगर आपको काम करना है और लॉन्ग टर्म में अगर इसके अंदर सक्सेसफुल होना है तो इस चार्ट का स्क्रीनशॉट ले करके अपनी जहाँ पर आपका सिस्टम रखा है उसके सामने की वॉल पर इसको चिपका लीजिए, लगा लीजिए, बहुत ज़्यादा ये आपकी हेल्प करेगा। ओके, वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। ओके, और कुछ भी अगर आपको क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हो। और अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट trading सेशन में, देखते हैं कल का मार्केट कैसी रहती है, कुछ अच्छा अगर हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो तो आप लोगों के साथ ज़रूर उसको शेयर करेंगे। Okay, so thank you, good bye and we will meet again.